नमस्कार दोस्तों, आज फिर से आपका स्वागत है आपके अपने चैनल में, जहां पर हम आपको नई नई जानकारी से अवगत कराते रहते हैं। तो ऐसी ही एक नई जानकारी के साथ हम आपके सामने फिर से रूबरू हुए हैं। तो जो भाई हमारे चैनल पर नए आए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, ताकि जो पुराने हमारे मित्र या दर्शक हैं वो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करें, ताकि सभी ज़रूरतमंद लोगों को वीडियो द्वारा जानकारी प्राप्त हो सके। तो दोस्तों, समय ना गंवाते हुए हम आज का विषय शुरू करते हैं। तो कई बार ऐसा होता है कि समय की अनुपलब्धता के कारण हमें वीडियो काफ़ी समय बाद बनानी पड़ती है। तो आज हम ऐसी ही एक नई जानकारी लेकर आए हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आपको विदित है कि हम अपनी जितनी भी जानकारियाँ लेकर आते हैं वो स्वयं के प्रयोग के आधार पर ही हम आपके सामने शेयर करते हैं। तो ऐसी एक नई जानकारी हम लेकर आए हैं और आशा करता हूँ कि आप जितने भी हमारे किसान भाई हैं या फिर जो भी अपना दैनिक जीवन आयुर्वेद के हिसाब से जीवन यापन करते हैं, उनके लिए बहुत ही ये वीडियो लाभकारी सिद्ध होगी। तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं आज का विषय। तो दोस्तों, आजकल आमतौर पर देखने में आया है कि कई बार जो हमारे किसान भाई हैं उनके पशुओं में अफारा और उनको कई बार ऐसा होता है कि उनके पशु को दस्त लग जाते हैं, जिसकी वजह से जो किसान हैं उसको आर्थिक नुकसान तो होता ही होता है और साथ में जो एक पशु जो है उसका वो बीमार हो जाता है, जो उसकी परेशानी का कारण बन जाता है, जिसकी वजह से पशु जो है वो दिन प्रतिदिन दूध घटाना शुरू कर देता है और पशु का स्वास्थ्य भी अच्छा नहीं रहता है। कई बार फिर देखने में आता है कि वो एलोपैथी चिकित्सक को बुलाते हैं, जो कई जगह पंचर करते हैं, अफारे को निकालते हैं, बट लेकिन कई बार ऐसा होता है कि वो सार्थक कारगर सिद्ध नहीं हो पाता, जिसकी वजह से और ज़्यादा परेशानियाँ किसान भाइयों को देखने में आती हैं। तो दोस्तों, आज जो हम आपको औषधि बताने वाले हैं वो औषधि आपके आसपास नियर बाई सभी मेडिकल स्टोर पर मिल जाती है और कुछ लोग तो इसको अपने खाने में भी प्रयोग करते हैं। तो दोस्तों, मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ उस औषधि का नाम है सत इसबगोल। जैसा कि अभी मैं आपको दिखाऊंगा, ये सत इसबगोल आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगी और ये अभी हमने प्रयोग की है, सुबह सुबह से प्रयोग कर रहे हैं, जिसका जो रिज़ल्ट है वो बहुत ही अच्छा है और मैंने सोचा कि आपके सामने भी इसको शेयर कर दूं। तो दोस्तों, हमारी एक गाय को एक अफारा हुआ था और एक को दस्तों की शिकायत थी। तो जैसे कि सामान्यतः हम अगर मनुष्य को भी कई बार कब्ज़ या फिर दस्त की शिकायत हो जाती है तो वो इसबगोल ही लेते हैं। तो जैसी प्रक्रिया हम अपने लिए करते हैं वैसी ही हमें अपने पशु के लिए करनी है। बस इसकी थोड़ी सी मात्रा हमें बढ़ा देनी है कि जैसे कि अगर आपके किसी भी पशु को अगर अफारा आया हुआ है तो उसको आपको करना क्या है कि उसको जो आपको दूध है, दूध गाय का भी ले सकते हैं, भैंस का भी ले सकते हैं। तो कम से कम भी आपको डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम जो दूध है वो उसमें थोड़ा सा आपको पानी मिलाना है और उस दूध को आपको घी में छोंकना है। घी आपका भैंस का भी हो सकता है, गाय का भी हो सकता है। तो दो चम्मच घी लेना है और उस दूध को उसमें छोंक देना है। छोंकने के बाद उसमें थोड़ा सा शुगर आप ऐड कर सकते हैं या ना भी करें तो कोई इसका इशू वाली बात नहीं है। अगर ऐड करते हैं तो पशु उसको इजीली खा लेगा। अगर आपके पास गुड़ अवेलेबल है तो गुड़ उसके परिणाम ज़्यादा अच्छे होंगे। अगर आपके पास गुड़ नहीं है तो आप चीनी उसमें मिला सकते हैं। तो इसको मिलाने के बाद में आपको ये जो इसबगोल है ये दस रुपये का एक पैकेट आता है और ये मुश्किल से दस ग्राम के आसपास होता है। तो एक पैकेट आपको एक बार में अपने पशु को देना है। अगर उसको अफारा हुआ है तो आप उसको नाल के द्वारा आप उसको पूरा का पूरा उसके मुंह में उड़ेल देना है। तो आप देखेंगे जैसे ही दो या तीन आप उसको खुराक देंगे तो उसके जो अफारा है, जो उसको कब्ज़ की शिकायत है, वो जल्दी ही टूट जाएगी। और अगर आपके पशु को दस्त या पेचिस या अतिसार हो गया है तो उस कंडीशन में आपने करना क्या है, आपको दही लेनी है, दही को फेंट देना है अच्छे से। अच्छे से दही को फेंटने के बाद उसमें आपको ये मिला देना है। अगर आपके पास दही नहीं है तो आप अगर छाछ लेते हैं तो उसमें और भी अच्छे परिणाम आते हैं। तो आप छाछ लेके उसमें इसको फेंट देना है और अच्छे से मिला के इसको थोड़ा सा नमक डाल के आपको अपने पशु को खिला देना है, जिसकी वजह से अगर आप इसको तीन या चार टाइम आप देते हैं तो उस पशु का आप देखेंगे कि जो दस्त है वो भी आ, उसका सामान्य रूप से होने लग जाएगा। तो दोस्तों ये जो इसबगोल मैंने बताया है ये आप अपने लिए भी यूज़ कर सकते हैं और अपने पशु के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। ये एक ऐसी औषधि है जो आप मनुष्य के लिए भी लाभकारी है और आपके पशु के लिए भी लाभकारी है। तो जो हम वीडियो लेकर आते हैं वो वीडियो बहुत ही उपयोगी होती है। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक, शेयर और, और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें ताकि जो भी किसान भाई है, जो भी ज़रूरतमंद लोग हैं, उन तक जानकारी पहुंचती रहे। तो जैसे कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि जो हम वीडियो में जानकारी लेकर आते हैं, पहले हम अपने पशुओं के साथ में उसको प्रयोग करते हैं, उसके बाद ही हम अपने दर्शकों को दिखाते हैं। जब हम ये जान लेते हैं कि ये जो औषधि है, ये औषधि पशुओं तथा व्यक्ति विशेष पर कोई इसका दुष्प्रभाव नहीं है, तभी हम आपके लिए इसको रिकमेंड करते हैं। बशर्ते आपको एक चीज़ का बस आपको ध्यान रखना है, अगर कोई गाय या भैंस आपकी ताज़ी ब्याई हुई है तो उसको ये कतई ना दे। कम से कम एक महीना अगर आपके पशु को ब्याने का हो जाए, उसके बाद आप इसको दे सकते हैं। और इसका दोस्तों कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, आप कितनी मात्रा में इसको दे सकते हैं, कितनी मात्रा में आप ले सकते हैं। अगर थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी हो जाता है तो इसका, इससे कोई दिक्कत या परेशानी नहीं आती है। तो दोस्तों आज की वीडियो हम यहीं पर समाप्त करते हैं। आगे की वीडियो तथा जानकारी में हम आपके सामने फिर से रूबरू होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद और जय हिंद, जय भारत।